दोस्तो आपका मन पसंद चैनल हाइटेक टीवी द्यूल इंटर्टेइमेंट सब्सक्राइब करना ना भूले कीप वॉचिंग हाइटेक टीवी असलावले कुम मैं हुँ जफर खान आप सब्सक्राइब करता हूँ हैटेक टीवी में आज आपको एक ऐसी बहुत ही कम पैसों में और बहुत ही कम सेशन में आपको इलाज होने वाला जो इलाज है आपको मैं बताओंगा जो कि लोग परेशान है इस वक्त यो हालात है काफी परेशान हैं लोग बड़े बड़े दाओखने जाते हैं बड़े बड़े हास्पिटल जाते हैं तो वहाँ पर लोग जाकर परेशान हो जाते हैं कि हम किस तरह अपने इस इलाज को करवाएंगे इतने पैसे होते हैं इतने हो जाते हैं ये होते हैं तो आजकर मेडिकल्स जो बहुत महेंगे ही जा रहे हैं आप देख रहे हैं कितने तरखी कर चुके हैं वो लोग लेकिन इलाज में कोई तरखी नहीं होती है यानि कि बिमारियां बढ़ती ही जा रही है आजकर एक से एक नए नए नमूने की नए नी तरहा की इलाज आ रहे हैं वो ऐसे ही एक ऐसे यहाँ पर बहुत कम लोग है जो बहुती कम सेशन में यानि एक से दो सेशन में लोगों को काफी फादा पहुँचाते हैं जी हां वो है, यूनानी और अईरवेदा जो होते हैं वो द्वाय होती हैं, इन चीज़ों पर तक्रिपन लोग देहां नही देते ह ये लोग थोड़ा सा आज़ान हो चाहा है एक दोर कर देते हैं लोग लेकчес एंचेजों पर देना चाहिए ये लोग जो दवाये बनाते हैं ये खुद्रती की जो जाड़े होती है उन से लेंगकर उन से चुन कर उंको एक कठा करकर उनकी इलाज को उसको पूरा करने के लिए उनको जमा करते हैं तो आई ये इस वक्त में मौजूद हूँ हकीम स्यद मुस्तफा अद्दीन शफाखाना जो यूनानी दवाखाना है यहां पर मौजूद है आज हैदरबाद में है तो आज कुछ लोग है यहां पर उनके साथ जुड़े हैं जो इनके पास इलाज करवाए हैं उनलों को काफी फाइदा हुआ है जैसा कि हाट ब्लॉक या फिर कैंसर या फिर नेल बेंज या फिर और बहुत से तरह के बीमारिया हैं जो कि कई सालों से बाहर लोग हाट सुपरल्स में करा रहे थे लेकिन अब वो इस वक्त एक से दो मेने में जो और यहां पर इतना रिलिफ मैसूस कर रहे हैं जिनकी कोई कुछियों की कोई मैं मिसाल नहीं दे सकता हर किसी के जहरे पर यहां कुछी है क्योंकि यह लोग यहां पर एक्दम सुकून और बहाल वैसुस कर रहे हैं अपने आपको कि अपने आपको झाल झाल कि उप्रची को बच्चे नहीं थे इलाच करें थो हो गाई हापके दो एक मैले में आमल खार गाई है तो एक मैले में आमाल खार गाई है वो इनर फिर सेशन वे वह लोगा, कितने बार आपने दवाये ली नाए दूर नाए लीड़े लीटानी? एक बार में चोगा हमारी बच्ची को, हमारी भवक भी दूसरी बार में होगा कई बने बताय थे फिर कुई इलाज ने हुआ तो यहां पर बताय थे हुआ तो कितने दिनों से आप बता रहे थे हुआ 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 तो तीन चार साल बताय दूसरे दवाखनों में ने हुआ तो यहां पर दूसरी बार में छोगा अभी आजपए दौताइब में दौतादे, जो भी आते थे वो तो सब नॉर्मल होगे, जो भी आते थे वो तो सौनल है, जो दो नॉर्मल होगे चले तो दम चड़ता था, वो भी कम है अभी अभी तो ठीक है अपके वालदा को ये बिमारी है ये परेशानिया है आपने कई हास्पिटल बताया था पहले दस साथ से तो दवा खा रहे है हाट की कुछ परफ तो नहीं दिख रहा है केर हास्पिटल की खा रहे है तब आप यहां शफाखा न जबाए आपको तब आपको कैसा लगा यहां का इलाज कैसा लगा अपका टीटमेंट कैसा रहा है हाँ अच्छा लगा बहुत अच्छा है कितने शेशर में आपको फैदा हुआ है अभी तो हम एक महीने की लेके गए उसमें फारख हो जाता बोलके अभी हम फैशन क्या परिसुस कर रहा है हाँ ठीक है दमचड़ना कम है खटे डगारा जो भी होते थे वो कम है सांस जो पूलती थी वो कम है चेस्ट पर रात में होता था उटके बैठ जाते थे वो कम है अभी तो आपको टीटमेंट दवाएं किस तरह कि दी जा रही है वो टैबलेट से हैं टैबलेट से कुछ पौडर है बारिक सा बस दो तीन किसम की है यह जाने इलाज कम हो रहा है उसके कोई साड एफिक्स नहीं हो रहा है कोई साड एफिक्स नहीं है अब तो क्या कहना चाहिए आप ज्यादा पैसा दालने से तो अच्छा है थोड़े पैसों में गरीब लोगों काम निकल जाता है तैसी नहीं का रहा है किलागोल कुंड़ा क्या हुआ था आपके भाई को आपने कहां कहां इलाज करवाया पहले वो बताई है ने पहले तो इलाज ने कर रहा हैं बोग सिदा कराई सिदा कि अगिम सब को बदाए तो एक मैने के कुर्स में सो खतम कर दिया अभी अलगा तारफ में खाना वहरा जा रहा ने था पुल गाता ता गड़े का था खाना वहरा कुछ ने चल रहा था तो एक मैना अम लोग दॉक्टर्स के बास फिरे सब्जे ने उसके करवाना चाहिए एक बार बता लेना चाहिए और शिफा देना खुजरत अला के हाथ मेरा नाम शिशांक क्या अभी स्टड़ी कर रहें आप क्या पड़ रहें इंटर फास्ट एर बाइटिक फिवर आया तो कहीं बाहर रिलाज करवाया था अपने कों से हास्पिटल के शोद अभी रिखन नहीं तो यहां का पता आपको डाक्टर यूनानी जो शफाखाना है उनका पता कैसा लगा आपको हमारा हेट काने स्टेबल बोला था यहां पर आपके दावा अच्छा दे रहे था मुंके आप आया तो यहां आने के बाद में कैसा रहा आपको हाई दो एक दो पूरा आपको पापा भी रहा आपको पता चला आपके बेटों को यहां पर आने के बाद दिलास टीक हो जाएगा पको कैसा मालूम हो सारी अमारा एक एसे तकनल मुझी नहीं पताया कि यह साइच अप जब अच्छा ठीक हो जाएगा तो अमने एक बार आया नके पास जब अबर बच्चे को यह जो प्र नीव पेंस था ना विल्कुल टच नहीं और तो अमने एक बार तो लिक्विड देखे लागा तो बैट गया उना च्छा तो उसमें विश्वास आगा आने के पाद इनको तो दवा दीए एक माहने में पूरा नों बाइटने को बार फ्री हो है तब सबीतों कि इनको नीम्स में भी दीखाया यह श्वास में दीखाया है उसे साइड एफेक्टा थो पल कि इनके पास आया में इनके पाने से अच्छा है और आपने अपके लड़के ने बता कि तक एक साल तक आपने हास्पिडल से बताया अमरीका ने जो इंग्लिश इसे कोई आपको फरक नहीं लगा हुआ नहीं वो तो उसमें फरक नहीं पड़ा क्योंकि उनुन बैडने को भी नहीं आ रहा था तो इनके पास आने के बाद और बाके का दूद में तो दूद में तो अच्छा बैडने को एक मोगा मिल गया इसलिए हम सोब को बताना चाह र सब्सक्राइब को दूद में आपकी एरिया कि अड्रस भी अट्रस भी उताई है त्याल कुंटा गुल्याद नगर कमेटी हाल और भाई साहब यह जो दवा है यह जो बाल जो फेल हो जाते एक मिना खिला दो बाल से हो जाते जो डॉक्टर बोलता अपरेशन करना पड़ता प्लास्टिक का बाल डालना पड़ता श्टील का बालना पड़ता एक चमद सुबा एक साम में खाने से घाई के दूसरे यह बाल से हो जाता और दोतरी बात क्या है आपके डाले से सुरे गुर्दे सुकुड जा रहे तो अब रपास खाली पानी जड़ी बूटी के देतों म ने ऐसा आपको रिपोर्ट मिल जाता तीन मेहने में गुर्दे सुखे में भी सही हो जाते कि यह कर ले सकते हैं जैसा जैसा मेरे पास में से संड़ आथा ऐसा फूरा गारा यह कर सकते हैं siamo डिपोर्टन के लिकाने फिर उसको दवामें तोड़ा तब्ली करता हूं में और इ वेद्रावाद पूरा तिलंगाना अंधरा में कितने हमारे बच्चे हैं माबने सुए गिंती नहीं यह पूरा बच्चियों के लंबर है एक देख लीजिए पूरे बच्चियों के लंबर है जितने को फायदा जिसको अवलाद नहीं हुरी है दस साल 15 साल 20 साल पचीस साल यह चाहिता रजाइ नहीं के बुराबर है हमारे desde the beach बेटियां वहना जो है इनको अवलाद के वासे दर भातक रही है आ के जब दो दो आप पीने के बाद में उनको अव्लाद वान देता आकर नाम और लंबर पूरा बुक भरा हुआ है कोई चार्ज जादा नहीं हमारे पुलिस वाले साहिब लोगा पंचन बाके और लों को भी हाट को खुला किरनी इसी पूरा इदेखें लंबर को लोगा भी पूरा मेरे पास से आके फाइदा उठाई से यही है कि आप लोग पर इस से थोड़ा सा व लोग भी आईए यहां पर इलाज कम से कम में आपको फाइदेमन हो सकता है और कुछ बताई ड़क्तर कि यह जो है थारट का कहीं भी लाज नहीं है मैं खाली वहां लगड़ी है जिस जो फारट कि लख्री है इतना काट के देतों मैं काट कर देवाद पत्थर पे चार कत्रा पानी डालके घस के इसका जो है अधाल यहां पर लगाना खाली यहां पर लगाना लगाने के बाद में बीस दिन मैं फारट चक करा ले ना यह 200 इंजी के गोली देखिए वाई स पूरी पूरी रिपोर्ट है लेडिस की जो थारट से पूरे मेरे पास है दोसरी बात क्या है एक टॉंसों को भी काम करता यह चोटे बच्चे जो डाक्टर बोलता है नहीं गल्ले आगे टॉंसों करना पड़ता है खाली चार कतरा पाइं डालके उस बच्चे को यहां लगाने का रहाता है बस बाहर से लगाना अधर दिन लगा टॉंसोंस खाता हो जाता है इससे जाड़े में खुवी है और आपको जबान में जबान पक जाती है यह पत्ते को पर फोड़े आते छोटे-छोटे दो ऐसा फोड़े निकाल के धो लेकर नहार पे चार दिन खाने के बाद में और फोड़े पुरा खतम हो जाते है ठीक है यह कहीं भी रोट पे में जाता देख लिए इसको गुल्लर बोलते है आपने गुल कि पूड़े अजोए आए पाद में किसमा के डाक्टर हो रहा गफार देना पड़ता है कि हमारेए इतना बैख करने दो उसको रगड़ो और उतन थुक्तेरों बाकर केड़ा निकल जाता और दान्त हिल्ला इतना द्रप्स होता है अध्युत आत में रोग ग्राय देख में चमकना चालो जाता है अगर इसको निगल लिए गलती से तो मुझस लग जाते हैं उसको ध्यान देते हुए करना है आपको ठीक है यह किस चीज का पता है क्या यह पास पर जनली एरंडी वोलते हम लो जनली एरंडी जनली मोजूद है कहीं भी मिलता रोड़ों पे भायों को हम पर मालूमात ने सिरीफ दोखाने को भागते रहते हैं इंजक्शन ले रहे दाते निकार रहा है क्या अंसर हो जा रहा है आज गलाम हो गया है दाता उखरते ही अंसर हो जा रहे तो यह चीज को इस्तेमाल करो जेनली एरंडी है आप गवर से देख लिजे भाई मेरे इसा आ जिस देख लेकिन डट साफ की जो पहिछान होती है वह पहिछान के हिसाब सिद लेनी की बाती कुछ और होती है लेकिन आप भी यहां पर आई है ये किस चीछ का पता है डगी का पता गुठी का पता जाता इसे कहीं भी रोट पे मिलता ही है इसको इसका नाम है गुट-गुटी के पत्ता इस पे आलू बेगन अर्वी धई मच्छी नहीं ख़ना रहाता इस दवाओं के उपर प्रहेज भी है इसके उपर जो भी जड़ी बुटी के दवाय होती है उसको पहले फायदा होता तो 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 कि अद्यक्र पेज है पाणिड फ्री दॉटा पर जड़ी को फीड शौटे पीस करके अप्रिधा कर लेकर खोड़ गलास पाणी के चाल लेके इसको पी लेना यह थी लेना एक पांच्या ज़न पीचे पर आई ज़ाँ तुक की स्वीर चालियो जाते हैं अभर सुगर में नारं भोता इसको पानी जब राप में दालें भर थंड़ा पानी अटहिनक गरूंग दगरम प्रहार एक और इस augment इसके प्त्य भी सबीखा सकते देखें में खाकर बतारहूं कि अणने को जरूर। e name internationär थाद फोड़ झाली। का लगत Years 08 आपको क्या लगत धीक आज शान की को बातें हैं कि आप सामा यो बच्छी को पारा है व्योंगे शाल से मिन ठीकली बुटाएं एक युट ता है तो जैसे सायस कबस आया है बच्च भी बोल रहा जो भी उनको बीमार आगा है तो एक दम इनको फोन करते उननों बात कर लेते वैसा सिस्टम चल रहा है और पास यहां पे पेशंट पेशंट को यह शेरिंग कर रहे हैं कि आई यह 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 चाहिए क्या है इदेखे अमारे बेंडियां कुछ प्लिश उपने मंतली साफंटी तेर गेंड़ा फिरते रहती तीट दीन पीने को बाद में उसी महनवारी चालू हो जाती जो अंदर गड़ रहते सब गड़ जाते तो चार घंटे तक खाना नहीं खाना रहता है तो जड़े इसको फेड़े पहोता है इसे पोई निचे से जर्ज कंसर्ट नहीं रहता इसको जमीन से कोई तालुक आतनी है इस जाड़ पर ता इसको आकास बेल बोलते हैं जंगलों में होता है इसमें आम तो पर नहीं है तो यह जंगल से जाके पूरा एक साल का कोटा खड़ा करता हूं तो इसे जो गड़े रहते है जब डेट होती हो रोतों को दोसरे दिन फून करना भाई बच्चे होने की दवा पीने आने का है तीसरे दिन सुब आठ बजे से लेकर नो दस बेता का सकते दवा हम पिला देते उनको पर वाला से नवात देता हूं अच्छा अच्छा हाट के लिए लोग तगरिवन कर र देते हो उसके पोडर मनाता हूं और गोलिया बनाने लगाता हूं देता हूं अलहम्दोल्ला उलोंको हाट के वाल खुली जाता है आपके अगर कमर के रख दब गई हुए अगर पैर आपको सुन हो जा रहा है पांच मेंट में आपको राइट करते तो मैं और ये ग्याग भ दो सुन रख दिया लेता है बस चारव पर उसका काम फिरी हो जाता है हाजार रोत पाईसे लेना देना नहीं होता है आद्म को इलाज होना चाहिए बस इलाज होना हमारे को नाम होना बरने को ज़्चुन सब्सक्राइब कर रहना बगार आपके पास कौन कों से ज्यादातर हर भी बीमारी किया थे सब हर भीमारी गाते है अदवतार अपने कुछा है पूरे इलाज हो पूरे इलाज हो गिंती नहीं है अभर यह जो है अब इसके साथ पर एक लेटिस है थी उने बड़ी एसाब मेरे साह में पूरा जराज एक साल ते ड़ लागे दोला कर दी मैं वहा अपिर उसको दवा दिया, खाली 12 रख भी अवरस कोचो कितना फरक हुआ भोलेकों आईए आप से कोई लेते हैं, आप का नाम बताए परले यह वडमगडे मेरे थे जो है नहीं है कितने साल से ता अपको यहां पर बड़त है यहां वे यहां पधाया कितने प्लिच करचा हुआ बजना गांगा गांगा थोड़ा कम है थोड़ा कम है थोड़ा कम है अब पुरा आगी वी और कम हो जाएगा उपको अमीर है यह लोग हास्पिटल जाते हैं तो परेशान हैरान चहरे दिखें लेकिन यहां पर डक्टसप के पास ही तो हर किसी के चहरे पर मुस्कुराइट है क्योंकि वो बीमारी अला यहां चाहब देने वाला है लेकिन डक्सप जरिया है लोग यहां पर आ रहे हैं और भी कुछ गलोगे आप पताईए आप क्या इलाज के लिए यहां पर रहे थे श्पेशली हमरे हमरे सास है यहां पर टीटमेंट लिए हाट का टीटमेंट करों लिए आप उनको अभी इध मिन के लिए है आज पहला दिन में आया हुए है आपर चलिए सेयद मुस्तफा अधिन साहब की आपको और एक खुसोसी और एक बहुत ही आहम बाद आपको बताने जा रहा हूं मैं आपको तकरीबान लोग जब कुछ होता है यानि कोई भी बीमारी होती है तो सीदा दवा ख के शोदा में आलेडियों प्राक्टिस में है लेकिन वहां पर उनको पता नहीं वह यहां आए है और इलाज के लिए तो उनको पुछते हैं ऐसा क्या खास खुबी को लगी ड़क्टर साब में जो आपनों यहां पर इलाज के लिए अगए मेरे फ्रेंट्स के किद्नीस जो पर इलाज को तो उनको ट्रीटमेंट करें अचा मेडिसन में एक से एक टीटमेंट हाप को बहुता है आपको भी लेकिन उस पर आपको यखिन नहीं है फिर जो डाक्टर साब के पास यहां पर जो इलाज इतने आज़ानी से आप कर वा रह रहे हैं यहां नहीं को बोले तो आज़ानी को इसका दो से मिला से मिरकुन का यहां दोस्ते मिला से मिरकुन के पास ऐड़ा जायं के पास एंधन नहीं कैसा महसुस कर रहे हैं आप दुल्ला कितने सेशन में आपको फरक हुआ है एक दो-तीन सेक्शन मिसें क्या एलाजटें, मतलब कुछ दावाएं के जरीए कि खींगों नह दावाएं के जरीend क्या दावाएं मिली हैं आपको दो थो। पोर्टो साफ को उनको मारुम आदा डॉक्त ह्को मालम घरता न हो जी आळे हैं कर ले दो। इसको मालम है। तो आप लोगों को क्या सदेशन देना चाहेंगे लोग तो आरन के पद रहा है यहां बिल्कुल ज़रूर आई हैं बोलते हैं तो इसे विद फ्रेंट्स को हमारे फ्रेंट सर्किल को और हमारे रिल्डियस में अच्छा है लाज चाहेंगे बंद दो आपका बहुत दो शुक्रिया देखे एक टक्र साहब एक टक्र साब के लिए रिफर्स कर रहे हैं कि आईए यहां पर और बहुत पेशन्ट से अगर आप यहां देखते जाएंगे तो सुबा लोग लाक्साब सुबा साथ बजे से या छे बजे से यहां पर करते हैं किस तरह से वो तकलिफ़ों से दूर हूए है और डक्र साब ने भी आपको कई चीजों से वाकिप कर वाया है कितनी कौल कॉल सी भीमारियों से क्या-क्रलाज होता है वो जो भी है वो है सिर्फ और सिर्फ जड़ी बुटी है यानी कि यूनानी है और अएरवदा है जो दवाय है ये खुद्रती होते हैं इसमें कोई दूसरी चीज़े मिलावट नहीं होते हैं जिससे अगर मिला दे तो शायद साइडरफक्स होगा लेकिन इससे कोई ऐसा साइडरफक्स नहीं है ये बिलकुल ही प्यूर है आब आए आ सकते हैं जैसे कि इस वक्त मैं भी आया था तो मुझे थोड़ा सा दाड़ में दर्था तो मैं डक्ट साब से जब पूछा तो उन्होंने सिर्फ यह ये मुझे पोदा दिया है एक छोटा से लकडी का तुकड़ा है ये को कुछ अरेंडी कुछ कहते हैं जंगली अरेंडी कुछ जाड़ इसने नाम बता है शफाखाना यूनानी और वदा इस वक्त यहां पर तक्रिमों लोग भी आ रहे हैं और वी बहुत इंतजार में हैं तो डक्ट साब से बात कर रहे थे इंशालला हम अगले पूस्ट में और भी जो चीज़ें जो फाइदे हो सकते हैं वो बिलकुल आप तक पहुंचाने की प अब तक के लिए मेरे साथ केमरेमेंट और मैं आपका दोस्त जफर खान को दीजिये जाज़त अल्लाहाफिस देखते रहे है है टेक टीवी कर दोस्त जोऑदे को शीज़ें तक कर दे जाब कर दोस्त तक को दोस्त जो गवी